नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है VK knowledge electrical YouTube channel में। आप सभी को general awareness की क्लासेज आई होप पसंद आ रही हैं, लाइक भी कर रहे हैं। इसी की सीरीज में हम drdo ceptam 10 के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं general awareness की एक और क्लास, जिसमें कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवाएंगे। अपनी तरफ से बेटर देने का प्रयास करेंगे और आप उन्हें लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। non tech की प्रीवियस ईयर में जो प्रश्न पूछे गए थे वो मैंने आपको एक क्लास में करवा दिए हैं। एस टी ए बी के एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे मैंने आपको एक साथ करवा दिए हैं। अब उन्हीं पर आधारित, यानी कि प्रीवियस ईयर में जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हीं पर हम एक आपको रेगुलर वीडियो क्लास प्रोवाइड करवा रहे हैं, जिसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन शामिल करते हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, एक प्यारा सा पॉजिटिव कमेंट करके हमें मोटिवेट भी करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे जिससे आपको भी पसंद आए। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस मंडल में है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है और हो सकता है आपके भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस मंडल में है? तो पहले तो आपको पता होना चाहिए किसके मंडल की बात कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं, ऋग्वेद। गायत्री मंत्र का ऋग्वेद में पहले तो उल्लेख है। वेदों से क्वेश्चन है ना, तो ऋग्वेद। अब ऋग्वेद में टोटल आपकी दस मंडल हैं। कितने मंडल हैं? तो आप कहेंगे दस मंडल हैं और दस मंडल में से तीसरे मंडल में ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है। पूछा जा सकता है गायत्री मंत्र किसको समर्पित है? तो भगवान सूर्य को समर्पित है गायत्री मंत्र। भगवान सूर्य को समर्पित है गायत्री मंत्र। अब ऑप्शन की बात करें तो दसवें मंडल में टोटल कितने मंडल हैं? तो दस मंडल है ऋग्वेद में, जिसमें से तीसरे मंडल में आपकी गायत्री मंत्र का है। और दसवें मंडल में क्या है? तो दसवें मंडल में नोट कर लीजिए पुरुष सूक्त है। दसवें मंडल में क्या है? पुरुष सूक्त है। और पुरुष सूक्त में चार वर्णों का, चार वर्णों का उल्लेख किया गया। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चार वर्णों का उल्लेख कहाँ किया गया है? तो पुरुष सूक्त में, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में चार वर्णों का उल्लेख किया गया है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य किरण सैन्य अभ्यास किन देशों के बीच किया जाता है? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सैन्य अभ्यास से अभी एक क्वेश्चन पूछा गया था एस टी ए बी के एग्जाम में। सूर्य किरण है ना, क्या पूछा जा रहा है? सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। तो ये आपको ध्यान रखना है सूर्य किरण कैसा है। तो चारों ऑप्शन की बात करें, भारत और फ्रांस, भारत और फ्रांस के बीच देखिए नोट कर लीजिए, एक तो है गरुड़। यहाँ आपको बहुत बारीकी से पढ़ना है, डिटेल से पढ़ना है, जो मैं एक एक शब्द बोल रहा हूँ उस पर ध्यान देना है। भारत फ्रांस में गरुड़ और वरुण दो सैन्य अभ्यास। भारत और फ्रांस के बीच में कौन कौन से सैन्य अभ्यास है? तो वरुण और गरुड़, वरुण सैन्य अभ्यास, गरुड़ सैन्य अभ्यास। लेकिन भारत और इंडोनेशिया के बीच में तो आपको ध्यान रखना है गरुड़ शक्ति, गरुड़ शक्ति ये एक ही का नाम है, दो। जैसे आपने पढ़ा होगा हिंदी साहित्य में राकेश मोहन या मोहन राकेश ना, तो एक ही जने का नाम है। इसी प्रकार से भारत और इंडोनेशिया के बीच में जो सैन्य अभ्यास चल रहा है उसका नाम है गरुड़ शक्ति। और भारत और फ्रांस के बीच एक है गरुड़, दूसरा है वरुण। भारत और श्रीलंका की बात करें तो इनमें नोट कर लीजिए, एक तो है स्लिनेक्स, स्लिनेक्स इसका तो मैं आपको याद करने का तरीका बता दूंगा, और दूसरा है मित्र शक्ति। तो मित्र शक्ति किन दो देशों के बीच में है? भारत और फ्रांस, भारत और आपकी श्रीलंका के बीच में है मित्र शक्ति। तो ये ध्यान रखना है। इसका याद करने का तरीका बताऊं क्या स्लिनेक्स का, तो स्लिनेक्स में आप ये ध्यान रखिए, स्लिनेक्स तो ये एस एल है ना, ये आपकी श्रीलंका को बता रहा है और आई एन है ये इंडिया का है। तो देखिए स्लिनेक्स नाम में उत्तर है। यदि आपको ये स्लिनेक्स लिखना आ गया ना, तो यदि आपसे पूछे कि स्लिनेक्स किन दो देशों का सैन्य अभ्यास है, तो एस एल श्रीलंका को दिशा दर्शा रहा है और आई एन इंडिया को, यानी कि ये भारत और श्रीलंका का सैन्य अभ्यास है। सूर्य किरण पूछा है तो ये भारत और नेपाल का, भारत और नेपाल का आपकी सूर्य किरण आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। ये देखिए आगे और आपके सामने क्वेश्चन है, चौथी बौद्ध संगीति कहाँ हुई? बौद्ध संगीति सबको याद है ना, चारों याद कर लीजिए, किसने अध्यक्षता की, कहाँ हुई, चारों याद कर लीजिए, कब हुई, वो सारी आपको याद करनी है, क्वेश्चन आ सकता है। तो ऑप्शन लाइन वाइज लिखे हैं। पहली हुई आपकी राजगृह में फर्स्ट बौद्ध संगीति यदि पूछे तो, सेकंड हुई आपके वैशाखी में, तीसरी आपके पाटलिपुत्र में, थर्ड पाटलिपुत्र में, और फोर्थ हुई आपकी कश्मीर में। यहाँ आपको ध्यान रखना है कुंडलवन कश्मीर, कुंडल वन कश्मीर में ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चौथी बौद्ध संगीति। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, कुंडलवन कश्मीर में चौथी बौद्ध संगीति आयोजित हुई। कनिष्क के समय हुई, ये भी आपको ध्यान रखना है, कनिष्क के समय कौन सी हुई तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि कश्मीर कुंडलवन में कनिष्क के समय हुई। चौथी बौद्ध संगीति पूछा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए क्वेश्चन, पूना पैक्ट कब हुआ? तो इंपॉर्टेंट ये बातें हैं, चार आपके सामने लिखी हुई है, सारी आपको ध्यान कर लेनी है। कौन सा कब हुआ, पूना पैक्ट पूछा जा सकता है आपकी 1925 में क्या हुआ, 1760 में क्या हुआ। तो मैंने आपको चारों ऐसे ऑप्शन दिए हैं जो एग्जाम में क्वेश्चन जिनके आते हैं। तो पहला तो आपके ऑप्शन है 1931। तो पहले आप नोट कर लीजिए 1931 में क्या क्या हुआ। तो 5 मार्च 1931 सबको याद है ना, 5 मार्च 1931। दूसरा आपको याद कर लेना है 23 मार्च 1931। इंपॉर्टेंट डेट है ये तो सबको याद होनी ही चाहिए। 5 मार्च 1931 को क्या हुआ, गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता। सारी बातें नोट करनी तो जरूरी नहीं है, मेरे वर्ड्स आपको समझ आ रहे होंगे। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 हुआ। 23 मार्च को क्या हुआ, 23 मार्च 1931 को राजगुरु राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह को फांसी हुई 23 मार्च 1931 को, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाले भी है। 1932 में क्या हुआ, Poona pact, Poona pact, Yerwada jail याद है ना, यरवदा जेल, यरवदा जेल पुणे में गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच पूना पैक्ट हुआ 1932 में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपकी ये वाला हो जाएगा। 1925 का सबको याद है ना, कानपुर अधिवेशन, 1925 का कानपुर अधिवेशन, कानपुर अधिवेशन कांग्रेस का, जिसकी अध्यक्षता की थी आपकी सरोजिनी नायडू ने, जो देश की पहली आपकी महिला अध्यक्ष थी कांग्रेस की। भारत की पहली महिला अध्यक्ष कांग्रेस की कौन थी, तो आपको ध्यान रखना है सरोजिनी नायडू। और उन्हीं के जन्म दिवस पर 13 फरवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं, राष्ट्रीय महिला दिवस। या मैं राष्ट्रीय महिला दिवस बोल रहा हूँ, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस नहीं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को होता है, राष्ट्रीय महिला दिवस आपको ध्यान रखना है 13 फरवरी सरोजिनी नायडू। तो ये वाले हो गए। और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि UPRVUNL TG2 या फिर UPPCL TG2, आप पुराने पेपर्स देखा करो, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था वांडीवास का युद्ध, वांडीवास का युद्ध कब हुआ, तो ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था 1760। चारों ऑप्शन अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं। आई होप आपको पसंद आया होगा। लाइक भी कर दीजिए और पॉजिटिव कमेंट करें, नेगेटिव तो खैर सभी करते हैं, आप कुछ अच्छा करें, सबसे अलग हटकर कीजिए और पॉजिटिव कमेंट करें जिससे हम मोटिवेट हो और आपके लिए बेटर और प्रदान कर सकें। जो हमें पॉजिटिव कमेंट करता है उसी से हमें एनर्जी मिलती है और कुछ नया करते हैं। देखिए क्या कह रहे हैं, जातियों का अंत पुस्तक किसकी है या फिर जातियों का अंत पुस्तक किसने लिखी, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ध्यान रखिए, बाल गंगाधर तिलक सबको याद है ना, कौन सी है, गीता रहस्य, गीता रहस्य।
गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक की है। बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, तो ये है आपकी जातियों का अंत। इनको भारत रत्न कब मिला? 1990 में इन्हें भारत रत्न दिया गया भीमराव अंबेडकर को। प्रारूप समिति के अध्यक्ष, नोट कर लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? भीमराव अंबेडकर, जिन्होंने जातियों की जातियों का अंत नामक पुस्तक लिखी है। अरुंधति रॉय की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछी जाती है अरुंधति रॉय, तो इसकी नोट कर लीजिए आप। आज़ादी, एक पुस्तक का नाम है आपकी आज़ादी और दूसरी पुस्तक का नाम क्या है? God of small thing, God of small things, ये है आपकी अरुंधति रॉय की। यहाँ तक सबको दिखाई दे रहा है ना? हाँ, अरुंधति रॉय की एक है आज़ादी, दूसरी है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, और ये आपका आंसर हो गया अंबेडकर, इसके सही आंसर। जयदेव, जयदेव ऑप्शन में क्यों लिया है? क्योंकि एस टी बी के लास्ट शिफ्ट में 15 नवंबर को एग्जाम हुआ था ना लास्ट शिफ्ट में, उस टाइम ये क्वेश्चन आया था जयदेव की पुस्तक का नाम या जयदेव कृति, तो गीत गोविंदम नाम ध्यान रख लीजिए, गीत गोविंदम इसकी कृति या फिर पुस्तक है। महाकाव्य है गीत गोविंदम, वो जयदेव ने लिखा है, तो इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर बी हो गया है ना। आगे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, चैत्रा भूमि किसकी समाधि स्थल है? तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छे अच्छे जो आपकी टॉप लेवल के क्वेश्चन है ना वो मैं शामिल करता हूँ और चार ऐसे ऑप्शन बनाता हूँ जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर उस टॉपिक से रिलेटेड होते हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, चैत्रा भूमि आपको कह रहा है कि ये किसकी समाधि स्थल है। तो आप जानते होंगे ये क्वेश्चन आपको तो आता होगा, मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, जिसे नहीं आता है वो भी सीख जाएगा। तो पहला तो आपके ऑप्शन है राजीव गांधी। राजीव गांधी तो इजीली आप याद कर लीजिए, राजीव है तो वीर, वीर भूमि इनकी समाधि स्थल है, वीर भूमि आपको ध्यान रखना है। कैसे याद हुआ? राजीव, इसका इसी वर्ड से मैंने ये बना दिया है वीर, राजीव का वीर बना दिया है, तो वीर भूमि आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आता है बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, इनके समाधि स्थल का नाम है चैत्रा भूमि। चैत्रा भूमि जैसा कि क्वेश्चन में पूछा है तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, चैत्रा भूमि भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर। तो ये आपको ध्यान रखना है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष जिनकी चैत्रा भूमि है। अब आता है राजेंद्र प्रसाद की, तो राजेंद्र प्रसाद महाप्रयाण घाट इनकी है, महाप्रयाण घाट, महाप्रयाण घाट। और लाल बहादुर शास्त्री की जो बहादुर होता है उसकी होती है विजय, तो आपको करना है विजय घाट।
विजय घाट किसकी है? जो बहादुर होता है, लाल बहादुर शास्त्री विजय घाट। तो ये भी याद करने की ट्रिक है। और भीमराव अंबेडकर चित्रा, ये दो मैंने आपको ट्रिक बता दी है, वहाँ से आप याद कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन है, जादू टोनों का वेद किसे कहा जाता है? जादू टोनों का वेद। तो पहले तो वेदों से संबंधित क्वेश्चन आ सकता है, मैंने पहले भी आपको वो ऋग्वेद वाला करवा दिया। अब देखिए इसमें क्या है, ऋग्वेद, इसमें आपकी टोटल दस मंडल है। कुल कितने मंडल है? तो आप कहेंगे दस मंडल है। तीसरे मंडल में क्या है? तो आप कहेंगे गायत्री मंत्र है। तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है तीसरे मंडल में। किसको समर्पित है? भगवान सूर्य को समर्पित है गायत्री मंत्र। दसवें मंडल में क्या है? तो दसवें मंडल में है आपकी पुरुष सूक्त, जिसमें किया गया है चार वर्णों का उल्लेख। चार वर्णों का उल्लेख किसमें किया गया है? पुरुष सूक्त में किया गया है। अब देखिए दूसरा है सामवेद। संगीत का जनक किस वेद को कहा जाता है? ऐसा क्वेश्चन आने पर लिखना है, संगीत का जनक सामवेद को कहा जाता है, आपके ये ध्यान रखना है। यजुर्वेद और अथर्ववेद, अथर्ववेद ध्यान रखना है, जादू टोनों का ग्रंथ है। जादू टोनों का वेद किसे कहा जाता है या जादू टोनों का वेद किसे कहा जाता है? तो अथर्ववेद ऑप्शन की तरफ जाना है। और एक क्वेश्चन और आता है, वेद त्रयी में कौन सा शामिल नहीं है? तो कहाँ लिखूं मैं? वेद त्रयी में आपको ध्यान रखना है, यही लिख देता हूँ। वेद त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है? तो लिखना है वेद त्रयी। वेद त्रयी में तीन वेद शामिल है, ऊपर वाले तीनों है ना, ये वेद त्रयी में शामिल है, लेकिन अथर्ववेद वेद त्रयी में शामिल नहीं है क्योंकि ये जादू टोनों का वेद है, अंधविश्वास का ये वेद है, तो आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आई होप मैंने बेटर दिया है और आपको समझ भी आ गया होगा। ये देखिए क्वेश्चन, जियोग्राफी का क्वेश्चन ले लिया ना, हर टॉपिक से क्वेश्चन उठाए हैं। कह रहा है काबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? काबुल लामजाओ। तो इससे संबंधित आपको दो बातें ध्यान रखनी है। एक तो इसी से काबुल लामजाओ से मैं आपको एक झील याद करवा दूंगा और एक आपको ये राष्ट्रीय उद्यान ध्यान रखना है। क्वेश्चन है काबुल लामजाओ। देखिए काबुल लामजाओ से संबंधित आपको ध्यान रखना है। पहले तो असम का, असम में क्या है? काजीरंगा और मानस, काजीरंगा और मानस आता है। काजीरंगा और मानस। काजीरंगा क्यों फेमस है? एक सींग वाले गेंडों के लिए सबसे ज़्यादा फेमस कौन सा है? तो काजीरंगा, वो ध्यान रखना है। असम में है। दो आपको ध्यान रख लेने हैं, कौन से राज्य में है? असम राज्य में। अब देखिए लद्दाख, लद्दाख में कौन सा है? तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो आपको कहना है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान आपके लद्दाख में स्थित है। और सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो आप कहेंगे हेमिस राष्ट्रीय उद्यान सबसे बड़ा है। दूसरा आता है उत्तराखंड। उत्तराखंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड में क्या है? एक तो आपकी उत्तराखंड में है Jim Corbett. Jim Corbett national park कहाँ है? वो आपकी उत्तराखंड में। लेकिन अब क्वेश्चन आपके जिम कार्बेट नाम से नहीं आता, उसका नाम बदल कर कर दिया रामगंगा, तो वो भी आप ध्यान रख लीजिए, रामगंगा नेशनल पार्क इसी का नाम है, जिम कार्बेट का, उत्तराखंड में स्थित है। पहले इसका नाम था हेली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता था, तो ये आपके उत्तराखंड में है। मणिपुर अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ गया है मणिपुर, और जो आपके क्वेश्चन का आंसर भी रहने वाला है मणिपुर इस क्वेश्चन का आंसर है। काबुल लामजाओ कहाँ है? तो आपको करना है मणिपुर। अब देखिए इसमें और क्या इंपॉर्टेंट है, काबुल लामजाओ कहाँ है? तो आपको करना है मणिपुर में, लेकिन किस झील पर है? तो लोकटक झील पर स्थित है। लोकटक झील मैंने कल आपको करवाई थी, लोकटक झील पर कौन सा है? तो आपको करना है काबुल लामजाओ। एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान, एकमात्र तैरता हुआ, तो इस लोकटक झील पर स्थित है काबुल लामजाओ, जो एकमात्र तैरता हुआ है। और यहाँ एक इंपॉर्टेंट जीव पाया जाता है जिसे कहा जाता है संगाई। संगाई जीव वाला, संगाई जीव पाया जाता है जो उछल कूद करता रहता है, उसे डांसिंग डियर भी कहते हैं। सबको याद है ना। लोकटक मणिपुर में कौन सा है? लोकटक झील, उसमें पाया जाता है काबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान वही है, और उसमें एक संगाई नाम का जीव है जो उछल कूद करता है, उसे डांसिंग डियर कहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें इनके बारे में। अब देखिए नेशनल आगे क्या है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। एक पूरे क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट कंप्लीट नहीं हुए थे तो मैंने आपके लिए दूसरा क्वेश्चन भी लिया है, उसमें चार पांच करवा दिए। अब देखिए चार इसमें करवा दूंगा तो इंपॉर्टेंट सारे आपके राष्ट्रीय उद्यान कवर हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश में कौन सा है? तो ये आपकी एस टी ए बी में पूछा गया था, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो आपको करना है उत्तर प्रदेश में है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। बिहार में कौन सा है? तो बिहार में एक ही है वाल्मीकि, इंपॉर्टेंट एक ही है, आपको ध्यान रखना है, वाल्मीकि नेशनल पार्क आपके बिहार में है। कान्हा, पन्ना और कूनो, ये ज़्यादा अभी इंपॉर्टेंट है क्योंकि करंट न्यूज में भी कूनो राष्ट्रीय उद्यान आपने सुना होगा, कूनो राष्ट्रीय उद्यान चीते लाए गए थे, तो आपको ये वाला ध्यान रखना है। कान्हा पन्ना लिखे तो भी ठीक है, और एक और है इसमें कूनो, कहाँ है? एमपी में, यानी कि मध्य प्रदेश में। और नामीबिया से, ये भी नोट कर लीजिए आपकी, नामीबिया बिया से, नामीबिया से आठ चीते लाए गए हैं और आठवें चीते का नाम क्या रखा है, तो आपको ध्यान रखना है उसका नाम रखा है आशा। ये भी इम्पोर्टेंट है कि उस उनमें से एक का नाम क्या रखा है, तो आपको ध्यान रखना है आशा। और ये आपके नामीबिया देश से लाए गए हैं मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में। उत्तराखंड में कौन सा है, तो आपके वाल्मीकि पूछा है ना क्वेश्चन में, क्वेश्चन में तो आपका आंसर हो गया बिहार, बिहार में आपके वाल्मीकि है। और उत्तराखंड में अभी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है ना, उत्तराखंड का पीछे वाले क्वेश्चन में हो गया क्या, उत्तराखंड का यहाँ हो गया था ना, तो ये काफ़ी है। जिम कार्बेट। अब देखिए ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपके एस टी ए बी में आया था, जी सेवन में कौन सा देश शामिल नहीं है, तो हो सकता है आपके ये क्वेश्चन आ जाए क्वाड में कौन सा देश शामिल नहीं है, क्वाड का आ सकता है और जी सेवन का फिर से क्वेश्चन रिपीट हो सकता है कि कौन सा देश शामिल है कौन सा नहीं है। और आपको ध्यान रखना है एक आता है आई टी यू टू नाम से, वो भी मैं आपको नेक्स्ट करवा दूंगा। आई टू यू टू में कौन सा देश शामिल नहीं है, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है, तो वो भी आपको नेक्स्ट क्लास में प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी देखिए कौन सा है क्वाड में, तो क्वाड में कौन से हैं, एक तो भारत है, एक अमेरिका है, एक आपकी जापान है और चीन नहीं है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो राइट आंसर ये हो गया कि क्वाड में कौन सा देश शामिल नहीं है, तो आपको करना है चीन। तो कौन सा है, तो आप कहेंगे ऑस्ट्रेलिया। क्वाड का मतलब क्या होता है, क्वाड का मतलब होता है चार, चार देशों का समूह आपके यहाँ क्वाड है। तो क्वाड में कौन सा है, भारत है, अमेरिका है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, चार देश शामिल है, लेकिन चीन इसमें शामिल नहीं है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका right answer option number C हो गया। तो यही थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको क्लास भी पसंद आई होगी और पॉजिटिव कमेंट करके हमें बताएं कि किस प्रकार की आपको क्लास लगी। हो सके तो शेयर भी करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए।